Hi friends, coach for life की YouTube channel पे आपका स्वागत है। आज हम बहुत महत्वपूर्ण बात करने वाले हैं, एक व्यक्ति Bankrupt कैसे होता है। 4 Ways to Get Bankrupt. ये 4 वेज ऐसे वे है, कोई भी व्यक्ति अगर इसका यूज करेगा तो वो Bankrupt होगा ही होगा। आपको विचार आएगा कि हम सक्सेस की बात करते हो, सक्सेसफुल कैसे बने, लेकिन उससे बड़ी बात है कि हम Bankrupt कैसे ना हो। पैसा कमाना या पैसा इकट्ठा करना बहुत ईजी है, लेकिन जो लोग Bankrupt होते हैं उसके बारे में भी जानना बहुत जरूरी है। ये 4 वे ऐसे वे है, अगर आप अपनी लाइफ में देखोगे, मैं एक सक्सेसफुल व्यक्ति को मिला, उस व्यक्ति के साथ मैंने वार्तालाप किया, उसने मुझे ये कहा कि बचपन से मैं न्यूज़पेपर पढ़ता हूं और मैंने न्यूज़पेपर में देखा है जो भी व्यक्ति उठता है या जो भी व्यक्ति Bankrupt होता है वो Bankrupt क्यों होता है, और जो भी व्यक्ति ग्रोथ करता है वो ग्रोथ क्यों करता है। मैं खाली Bankrupt की बात नहीं करूंगा, साथ में इसके सॉल्यूशंस भी बताऊंगा। बहुत आसान है, लेकिन ये अगर ये हम इसको अपनाते हैं तो लाइफ में कभी भी हमको खाने के फाफे नहीं पड़ेंगे या हम वो तकलीफ में नहीं आएंगे जो तकलीफ से लोग आज Bankrupt होते हैं। सो रीजन नंबर 1, आप ब्याज पे या इंटरेस्ट पे पैसा लेना शुरू कर दीजिए। अभी लॉकडाउन टाइम है, आपको लगेगा कि ये क्या बात कर रहे हैं, लेकिन आप देख लीजिए, अगर आपने पैसा लिया है और, और इंटरेस्ट पे और ब्याज पे लिया है, 2 महीने से पूरा इंडिया लॉकडाउन में है, आप फील करिए उसका इंटरेस्ट क्या आपको नहीं लगेगा? जो जो लोग Bankrupt हुए हैं उसका सबसे महत्वपूर्ण, सबसे पहला रीजन, उन्होंने ब्याज पे या इंटरेस्ट पे पैसा लिया है। बाहर से बहुत अच्छे दिखते हैं, जाहो जलाली वाली लाइफ है, यानी सबको ऐसा लगता है कि क्या जीवन है, लेकिन एक्चुअल में वो लोग अंदर से मर्सिडीज में घूमते हैं या खुद की प्राइवेट यॉट भी होती है, लेकिन अंदर से वो लोग खोखले होते हैं। तो कभी भी पे या इंटरेस्ट पे पैसा नहीं लेना चाहिए। हाँ, आप ले सकते हो, लेकिन कब? जब आपको पता है कि आप जो इंटरेस्ट पे पैसा ले रहे हो उससे ज्यादा इंटरेस्ट पे आप इनकम क्रिएट करते हो, वही पैसे को बिजनेस में या कहीं लगाकर, तो आप यूज कर सकते हैं। अदरवाइज ब्याज पे पैसा नहीं लेना चाहिए। तो उसका सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन ये है, अपनी खुद की मूड़ी क्रिएट करो या अपने पास जितना भी है उसमें वैसे प्ले करो जिससे आपको लाइफ में Bankrupt ना होना पड़े या घर बार बेच के रोड पे ना आना पड़े। आज जितने भी लोग Bankrupt हुए हैं उसका सबसे पहला, सबसे महत्वपूर्ण रीजन, वो लोग ऐसा सोचते थे इतना इंटरेस्ट पे पैसा ले लेंगे, बिजनेस करेंगे और काम हो जाएगा। ब्याज का चक्कर बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है और इंसान एक दिन खलास हो जाता है। So this is reason number 1। Reason number 2 जो हमको बहुत ध्यान रखना है वो ये है, जितने लोग Bankrupt हुए हैं उसमें कहीं ना कहीं दारू, सिगरेट, तंबाकू, लड़कीबाजी यानी कि अय्याशी, ऐसा कोई उन्होंने नेचर अपनाया है और पैसे को उड़ाया है।
मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूँ, एक बार जो कपड़ा पहना वो दूसरी बार वो कभी नहीं पहनते हैं। हो सकता है आप वैसा कर सकते हैं, लेकिन वो तब जब आपके पास इतना एक्सेस मनी हो जहाँ कहाँ रखना है, कहाँ यूज़ करना है और वो ब्याज पे ना हो, तब जाके आप ये सब कर सकते हैं। लेकिन मैं आज लोगों को देखता हूँ, वापस यही रीज़न आएगा कि हम कहीं ना कहीं दिखावे में जीते हैं। मैं कैसा दिखता हूँ वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं ऐसा लोग दिखाते हैं, मैं नहीं कि मैं अंदर से कैसा हूँ। मैं यहाँ पे एक स्टोरी सुनाना चाहता हूँ। एक आदमी जो बहुत अच्छा पेंटर था, तीस साल की उसकी उम्र थी, उसने सोचा कि मुझे ऐसा एक पेंटिंग करना है जो पेंटिंग वर्ल्ड के बेस्ट आदमी का पेंटिंग हो। और उसने ये जब सोचा, उसने तय किया कि मैं पूरे दुनिया में घूमूंगा। वो घूमते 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 एक गांव में गया। उस गांव में उसने देखा कि ये आदमी एकदम भोला, निर्दोष, अच्छा और संस्कारी आदमी है, क्यों मैं इसका पेंटिंग ना बनाऊं। बीस बाईस साल का लड़का था, आंखों में करुणा दिखती थी। उसने उसका पेंटिंग बनाया। उसने ऐसा पेंटिंग बनाया जो पेंटिंग वर्ल्ड में फेमस हो गया। इसकी इतनी कॉपियां बिकी कि मत पूछो बात। और ये जो पेंटर था वो अबजों करोड़ोपति बन गया। अभी ये ये पेंटर अपनी लाइफ जी रहा था। तकरीबन 20 साल बाद जब ये व्यक्ति 50 साल का था तब उसको विचार आया कि अभी मुझे दूसरा एक पेंटिंग बनाना है और मुझे ये पेंटिंग ऐसा बनाना है जो एक शैतान का पेंटिंग हो, यानी जो सबसे खराब में खराब आदमी हुआ हो उसका पेंटिंग बनाना है। ये आदमी ढूंढते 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 उसको पता चला एक जेल में एक कैदी है जिसने सात खून किए हैं, दिखने में इतना कदरूपा है, यानी कितना बुरा है, और उसने इतने या लाइक अय्याशी में जीवन गुजारा है, लोगों के खून किए हैं, यानी सबसे अभी उसको शॉर्ट टाइम में फांसी होने वाली है, इतना खराब व्यक्ति है। वो परमिशन लेता है, वो उसका पेंटिंग बनाने के लिए उसके रूम में जाता है, जो कोठड़ी में उसको जेल में जो कैदी है वहाँ पे, और वहाँ पे वो स्केचिंग कर रहा है, वो सामने बैठा है उसका, और स्केचिंग करते करते जब ड्राइंग कंप्लीट होने आता है, वो देखता है कि वो जो आदमी सामने बैठा है उसकी आंख में आंसू है, वो रो रहा है, वो कैदी रो रहा है जिसने सात खून किए। वो आदमी पूछता है कि तुम क्यों रो रहे हो? वो आदमी पेंटर को कहता है, आपको नहीं पता है, मैं यही व्यक्ति हूं जिसका आपने आज से बीस साल पहले बेस्ट व्यक्ति का पेंटिंग बनाया था। लेकिन जब आपने पेंटिंग बनाया, वो लोगों में फेमस हुआ, करोड़ों अबजों रुपए मिले, तो लोग मुझे ढूंढते ढूंढते आए। एक अमीर आदमी ने उसकी बेटी की शादी मेरे से करवाई। क्यों? क्योंकि मैं इतना अच्छा आदमी था। आप बिलीव नहीं करोगे, वो पैसे के कारण जो मेरे दोस्त नहीं थे वो दोस्त बने, खराब लोग जिनको पैसे से प्यार था। मेरे पास दारू, सिगरेट, तंबाकू ये सब बुरी आदतें लगती गई और पैसे में मैं खो गया, अय्याश जीवन जीने लगा। जो था वो तो चला गया और वो लाइफस्टाइल जीने के बाद मैं अपने आप को रोक नहीं पाया, इसलिए मुझे लोगों के चोरी करनी पड़ी और आगे जाके खून करने पड़े। और आज मैं आपके सामने बैठा हूँ और मैं वही व्यक्ति हूँ। सो नंबर दो, लाइफ में कभी भी ऐसा कोई आदत नहीं अपनाना। तो करना क्या है? अच्छी आदतें अपनाओ, अच्छे लोगों के बीच में रहो, लाइक सुबह जल्दी जागना, बुक रीड करना, अच्छे अच्छे कोर्सेज करना, ऐसी लर्निंग एटीट्यूड अपनाना।
ऐसी आदतें हमको अपनानी पड़ेगी इसके सॉल्यूशन के तौर पे। नंबर तीन, जो बहुत महत्वपूर्ण रीज़न है, यहाँ आप देख सकते हैं, जो नंबर तीन रीज़न है दैट इज़ सरकारी कर्मचारी के साथ दुश्मनी करना। अगर आपको Bankrupt होना है, कोई भी सरकारी कर्मचारी के साथ दुश्मनी करो, क्योंकि सरकारी कर्मचारी के पास ऐसे पावर्स होते हैं कि वो चाहे तो कोई भी कायदे में कोई भी जगह पे आपको ऐसे चुंगाल में डाल के आपको फंसा सकते हैं। आपको सिस्टम से प्रॉब्लम है, सिस्टम के सामने केस करो, लेकिन किसी व्यक्ति के सामने, और वो भी सरकारी कर्मचारी के सामने कभी भी फाइट में नहीं उतरने का। तो हम सॉल्यूशन ये है, अगर आपको प्रॉब्लम है तो सिस्टम से प्रॉब्लम क्रिएट करो। आपको वैट से प्रॉब्लम है, जीएसटी से प्रॉब्लम है, लॉकडाउन पीरियड में जो रेट्स या रेंट्स लगे हैं उससे प्रॉब्लम है, तो उसके सामने फाइट करो। लेकिन किसी भी कर्मचारी, वो पुलिस कर्मचारी हो, वो आप कोई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में जाते हो और कर्मचारी हो, कोई इनकम टैक्स या सेल्स टैक्स ऑफिसर हो, वो अपना फ़र्ज निभा रहे हैं, उनको भी पे, वो पेड है, तो उनके साथ दुश्मनी कभी मत करो। वो अपना काम करे, उनको अपना काम करने दो। हाँ, आपको करनी है तो सिस्टम के सामने फाइट करो। नंबर चार, जो बहुत महत्वपूर्ण है, वो मैं मानता हूँ, कुछ लोग मानेंगे कुछ लोग नहीं मानेंगे, वो है अंधाधुंध खेलना। अंधाधुंध खेलना यानी मेरी जेब में दस रुपये है और मैं सौ रुपये का रिस्क लेता हूँ, मैं बाजार से उधार माल लेता हूँ, उधारी में खेलता हूँ और मैं सोचता हूँ कि ये बिक जाएगा, वो हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो हो जाएगा। अचानक कोई भी एक जगह आपका ब्रेक पड़ा तो आप देख सकते हैं तुरंत ही आप Bankrupt हो जाएंगे। सो एक कहावत है कि चद्दर से ज़्यादा पैर नहीं फैलाने चाहिए। मैं ये नहीं कहूँगा फैलाओ, मैं खुद कहता हूँ be in the game of failure. आप ऐसी गेम में उतरो जहाँ कहीं ना कहीं आप हारने वाले हो, लेकिन वैसी गेम ना हो कि जिसको हम ब्लाइंडनेस कहें, अंधाधुन खेले और फिर एक दिन हमको ही नहीं पता हो कि हमने कितना कुछ कहाँ फैलाया और हम Bankrupt हो गए। ये चारों चीज़, नंबर एक मैं रिपीट करता हूँ, हमको कभी भी ब्याज पे या लोन पे पैसा नहीं लेना है, और लेना भी है तो वैसे लेना है जिससे हमको पता हो कि हम उससे ज़्यादा अमाउंट कहीं से क्रिएट कर सकते हैं। नंबर दो, हमको कभी भी ये खराब आदत, दारू, सिगरेट, तंबाकू या फिर कोई लड़कीबाजी या अय्याशी की कोई भी आदत हमको नहीं अपनानी है। नंबर तीन, हमको सरकारी कर्मचारी के साथ दुश्मनी नहीं करनी है। और नंबर चार, अंधाधुंध नहीं खेलना है। Be in the big game but not in the game of failure, like ऐसी फेलियर हो जिसमें हम कभी उठ ही ना पाए, ऐसा कभी नहीं करना है। ये चार चीज़ अगर हम ध्यान रखेंगे तो हम Bankrupt नहीं होंगे। Otherwise let's come in the game of bankruptcy. हो जाइए Bankrupt. ये चार वे से आप Bankrupt हो सकते हैं। Thank you very much. Do take care of yourself. हमारी ये YouTube Channel को सब्सक्राइब करें, Like करें और लोगों में share करें, क्योंकि आपके नज़दीक में भी कोई व्यक्ति ऐसा होगा जो Bankrupt के नज़दीक जा रहा हो ब्याज पे पैसा लेकर, उसकी लाइफ में आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं ऐसे करके। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आपको लगता है कि हमको कोई नई वीडियो बनानी चाहिए कोई टॉपिक के ऊपर, तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं कि आप इस टाइप की वीडियो बनाइए। Thank you very much.